है फ्रेंज आगे पढ़ेंगे नीटम के बारे में तो चलिए इसका क्लास्पिकेशन देख रहते हैं किंडम में प्रांटी, डिवीजन, जिम्रस पर्म, क्लास्, नीटोपसिडा, ओर्डर, नीटेल्स, फैमिली, नीटेसी, एंड जीना से नीटम इसके बारे में हमें आज पाइन आएंगे अब इसके कुछ जनरल अकाउंट्स देख रहते हैं तो ग्रीन, डैंस, एंड बुडी, ब्रांश्ट ट्री, वो ग्रीन, खना और बुडी ब्रांश्ट होता है प्लांट बॉडी डिवाइड इंटो रूट स्टैम एंड लीव्स, लीव्स हैं स्मूथ एंड ग्लॉसी, चमकती हुई मिलब चिकनी और चमकदार होती है इड गृठंट। पंटेम में, आंड इसमें, डिवाइड ग्रेजिंगर होता है जसे की फ्लार प्रेजेंट होता है क्लाइमबछ्स होते हैं में उपर की तरफ पेर जो है वो चड़ते हैं या उपर की तरफ ग्र्रोथ करते हैं डायोशियस प्लांट होता है, बीजन फीनल जो है, वो एक ही प्लांट, अलग अलग प्लांट पर पाई जाते हैं, अब हम इसकी मॉर्फो लॉजी देख लेंगे, तो stem is branched, long shoot, dwarf shoot present, flower present, unlimited shoot in unbranched, जो unlimited shoot, जो unlimited shoot होते हैं, वो branched नहीं होते हैं, limited shoot is branched, no petiol in leaves, no diant, no present, leaves, all limited shoot, जो leaves होते हैं, वो limited shoot होते हैं, unlimited पर नहीं होते हैं, unlimited shoot पर जो leaves होते हैं, वो scary होते हैं, जो limited shoot पर जो leaves होते हैं, वो large होते हैं, leaves are large in size, उसके बाद हम देखेंगे, अनाटॉमित, अनाटॉमित, सबसे पहले हम इस time के अनाटॉमित देख लेंगे, तो फ clinical layer दिखाई देती है यह वाली स्टुमेटा होती है फिर epidermis आती है उसकी बाद outer cortex middle cortex, middle cortex में कुछ fibrous cells present होती है इस टाइप की छोड़ी पिर आता है middle cortex के बाद inner cortex inner cortex के बाद endodermis endodermis के अंदर pericycle pericycle के अंदर vascular bundle present होता है इस बंडा में फंसलरे होता है,party座 है Fliyan bar की तरफ दर एक पे Blueaudella लूप स patte की ल्र शायलम जो जो ग्हेरे वारे हुए, पित को ग्हेर हुए रहते है लार्ज पित इंप प्रिजिल से तो यह मैं इस का श्रूलरर की और मैंना से लॉप कईक्ष के जाहिर हैं first प्र जी दिखा देती है सेपिडर्म कोटेक्स जया दिखा हैं इसाद के साथ किध कम ऊससी के साथ नहीं फ्रच में स्टार्ज कंटेम्टता हैं साथ पुछ जे फाइबर साथ पूस्ते समें में इ 뉴스 के भाद आता है कॉर्ट तक्स के बार मैं एंडिод armist डिखा दीती है और पैरी साइक। पैरी साइकल के बाद रास्टे दीती है इसमें अंदर वारी मेटर्ज़िन होते है बाहर के zyron ये phytozyron होती है जो बांकी का अरिया होता है वो floium होता है उसके बाद जो हम लीफ की anatomy करेंगे लीफ की anatomy में फसके हमें उसी तरह से cuticle दिखा दिती है अपिडर में सिखा दिती है टिजमें मेज़ोफिल सेल्स प्रजेंट होती है यह मीजोफिल संस यहां पर बीच में जहांवangen Vascular bundle प्रेजेंट होता है जहांत एंद बंडल स्कोली में स्टोन सल्स प्रेजेंट होती है इस वेस्वल बंडल्स के आगे यह साइद में पैली से ले oldyl sales एंस पोन्स पैंदुस प्रेजेंट हिए तो आपटे लोन के प्लान्ट की बाध कर लेते हैं तो यह बीप्लांट अलग प्लान प्लांट पर फिमेल के अलग प्लांट पर हकpha लिए ने प्लान dinolata 캰ा के बाझ कर लेते हैं जहें अलग मल फ्लांट में में 12-25न की बाइप वे होते हैं found on apex of node node की apex पर ये strobulous ये flowers present होते हैं notes जब fuse हो जाते हैं तब ये strobulous बनता है जब inter notes जो notes present होते हैं तो फ्यूज हो जाते हैं तब ये strobulous एक complete होता है और बहुत सारी notes जब clusters form में होती है तब ये male strobulous clusters form में present होते हैं एंथर present होते हैं टॉप पर उसमें white color flowers जो निकले रहते हैं वहीं पर एंथर होता है white color में strobulous founds in clusters form फिर उसके बाद देख लेए था हम female strobulous जो female strobulous है वो male strobulous जैसा ही दिखता है इनको जब इनकी young stage होती है दोनों की तो ये फांगाना बहुत मुश्किल होता है कि कौन से female strobulous है कौन से male strobulous है वाट फिमेल जो strobulous है वो completely green होता है और जो green उसमें ovule सलक से दिखाई देते हैं और four to ten flowers इसमें होते हैं इसके flowers भी white color के होते हैं लेकिन ये mostly green color का दिखाई देता है और ये जो flowers है जो ovule है वो three envelop से surrounded रहता है outer envelope, middle envelope and inner envelope male and female के strobulous देखने के बाद हम देखें के fertilization तो fertilization में हम जो pollen grain होता है वो जब enter के अंदर होता है तब वो division करके दो cells बनाता है एक प्रोथेलियल सेल और एक अधर सेल बनती है जो कि आगे further divide करके दो cells बनाता है एक generative सेल बनाता है और एक tube सेल बनाता है और प्रोथेलियल सेल भी रहती है जब ये pollen grain ovule के ऊपर पहुंच जाता है तब ये pollen tube बनाना स्टार्ट करते हैं तो ये जो टूब cell है वो pollen tube बनाती है और ये जो generative cell है वो दो male gamate बनाती है कि male gamate micropile से tube के तुरू ovule तक पहुंचते हैं और ये दोनों जो है एक्सिट फ्यूज करते हैं एक्सिट फ्यूज करने के बाद ये जाइगोड बनाते हैं जाइगोड बनने के बाद जाइगोड जो है division करके दो cells बनाता है suspensor cell and embryonic cell जो embryonic cell है वो आगे जाके endosperm बनाती है जो कि seed के लिए food का काम करती है अब जनते हैं और आगे ये further division करके seed का formation कर लेते हैं तो इस ताइप से fertilization की process जो है वो complete हो जाती है और इस seed से एक नया plant germinate हो जाता है thank you so much for watching this video guys and आप comment box में जरूर बताएगा कि आपको ये topic समझ में आया या नहीं अगर आपके कोई query है तो आप मुझसे बताएगा जरूर बोलिए and मिलते हैं फिर next video में तब तक के लिए बाई बाई